दुमाना इस सब एक बड़ी खबर आ रही है मॉस्को एरपोर्ट पर 200 विमान रद्द कर दिये गए जो तरीके सा हालात बने हुए रूस और युक्रेन के बीच इसी को देखते हुए मॉस्को एरपोर्ट से कई विमान रद्द कर दे गए अभी ताजा जो जानकारी मिल रही ह थी कि रश्या की तरफ से कहा गया कि युक्रेन का एक एर बेस उन्होंने तबाह कर दिया है अब हालाच चुकिए एसकलेट हो रहा है खराब हो रहे है तो ऐसे में दोस्तों में बड़ी खबर आ रही है प्रतिमा उस खबर का रुक कर लेते हैं रूस के हमले की वज़े से य एक नागरिक की मौत हुई है यह युक्रेन ने कहा है की जो की युक्रेन की राजदानी है वहाँ पर रूसी हमले से एक आम नागरिक की मौत हुई है ब्रोवरी इलाका है जहां पर एक नागरिक घायल भी हुआ है इस वक्त की बड़ी खबर युक्रेन से आ रही है रूस के हमले के बाद यूकरेन की राज़धानी कीम में पहले मौत की खबर आई है, ब्रोबिरी इलाका है जहां पर ये हमला हुआ था, उसमें एक नागरिक की मौत हुई है और एक नागरिक घायल भी हुआ है। ब्रोबिरी इलाके को टारगेट नहीं करेगा केवल डिफेंस इस्टेबलिश्मेंट पर हमले करेगा लेकिन अब ये खबर यूकरेन की राज़धानी कीम में ब्रोबिरी इलाके में एक आम नागरिक की मौत हुई है और एक आम नागरिक घायल हुआ है। ब्रोबिरें हेलिकॉप्टर के जरीए हमले जी। ABP News आपको रखे आगे